स्टूडेंट्स, आज हम लोग अध्ययन करेंगे न्यूमरल, Roman न्यूमरल के विषय में। पहले आप लोग बताइए क्वेश्चन, इसका आंसर क्या होगा। Question number one nineteen, question number two thirty nine और क्वेश्चन नंबर थ्री, सेवन। ठीक है, इसका आंसर होगा आ एक्स आई एक्स, इसका होगा ट्रिपल एक्स आई एक्स और इसको हम वी आई आई लिखेंगे। ठीक है, तो चलते हैं हम लोग इसको विस्तृत, विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे। अब हम लोग उससे आगे पढ़ेंगे रूल वन, जिसको हम सेवन सिंबल के नाम से जानते हैं। मतलब ये सेवन सिंबल का होता है, Roman न्यूमरल सेवन सिंबल होते हैं जिससे हम कोई भी संख्या को, हिंदू अरबिक संख्या को, न्यूमरल को हम लोग रोमन में लिख सकते हैं। Roman न्यूमरल को हम लोग I V X L C D M, ये सेवन सिंबल है, इनसे हम कोई भी संख्या को हिंदू अरबिक न्यूमरल को हम, अ, उस भाषा में लिख सकते हैं। जैसे वन को आई से डिनोट करेंगे, फाइव को हम वी से, टेन को एक्स से, फिफ्टी को एल से, हंड्रेड को सी से और फाइव हंड्रेड को डी से और वन थाउजेंड को एम से डिनोट करेंगे। ठीक है, रूल दूसरा है repetition of a Roman numeral means addition. ठीक है, अगर हम लोग कोई संख्या को राइट साइड में अगर हम लोग रिपीट कर रहे हैं, यहाँ पे राइट साइड में अगर रिपीट करेंगे तो वहाँ पे हम लोग उस संख्या को एडिशन करेंगे, मतलब जोड़ेंगे। ठीक है, तो पहला रूल ये है इसमें कि only, only I X C and M can be, can be repeated. केवल हम लोग, पहला नियम यह है कि केवल हम लोग I X C and M को रिपीट कर सकते हैं। जैसे आई एक्स सी एम को हम लोग रिपीट कर सकते हैं। दूसरा है V L and D are never repeated, मतलब वी एल डी यानी हम वी एल और डी को रिपीट नहीं करेंगे, कभी भी रिपीट नहीं कर सकते हैं। और तीसरा है कि हम लोग अगर रिपीट करेंगे तो कितनी बार करेंगे। अगर हम लोग इसमें है कि अगर हम लोग I X C and M को रिपीट करेंगे तो कितनी बार करेंगे, तो इसको हम लोग <clears throat> no symbol can be repeated more than 3 time. अधिकतम हम लोग मोर देन 3 टाइम मतलब अधिकतम हम लोग 3 बार से अधिक रिपीट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अगर कोई भी संख्या को हम लोग रिपीट कर रहे हैं, आई, एक्स, सी और एम को रिपीट कर रहे हैं, तो अधिकतम 3 बार से अधिकतम हम लोग रिपीट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग तीसरा नियम पढ़ेंगे, रूल नंबर 3। तीसरा रूल है similar numeral written to the left, left of a larger, larger numeral means subtraction. मतलब स्मॉल नंबर को जब हम लिखेंगे लेफ्ट साइड में, किसी ल-, बड़े सिंबल, मतलब किसी बड़े सिंबल के लेफ्ट साइड में लिखेंगे तो न्यूमरल जो होगा घट जाएगा। ठीक है, तब इसका पहला रूल है कि V L and, V L and D are never subtracted, subtracted मतलब V L D, V L D कभी हम लोग सब्ट्रैक्टेड नहीं कर सकते हैं। मतलब कोई भी संख्या अगर लिखा रहेगा, जैसे मान लीजिए संख्या लिखा है, इसके पहले हम लोग भी नहीं लगा सकते हैं। ठीक है, और भी नेवर रिपीटेड मतलब रिपीट भी नहीं कर सकते हैं। ठीक, दूसरा नंबर है, दूसरा नंबर कि I can be, I can be subtracted, subtracted from V and X only. इसका कहने का मतलब कि जो आई है, I can be subtracted घट सकता है किससे, तो ये है V और ये है X, इनसे के अलावा किसी को नहीं घटा सकता है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे बेहतर चीज़ ये है कि ये, ये क्रम से अगर हम लोगों को याद है तो हम लोग इसको समझ जाएंगे। कैसे कर आए हैं ये कि I can be subtracted from V and X, मतलब हम लोग आई को V और एक्स के पहले मतलब लेफ्ट में हम लोग लगा सकते हैं। दूसरा पहला रूल हो गया, पहला रूल हो गया इसमें, और दूसरा रूल हो गया ये वाला कि <clears throat> X can be, subtracted, subtracted, ठीक है। ये यक्स है, ये एल और C, L and C only, मतलब यक्स को हम लोग एल और सी के पहले लगा सकते हैं और तभी घटेगा, इसके और किसी के किसी भी सिंबल के आगे हम लोग नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग इसको मिटा देते हैं ऊपर का, इसी में का हम लोग चौथा लगा रहे हैं। चौथा ये है C can be subtracted from D and M, D and M only. ये हो गया कि अगर हम कभी भी सी को डी एंड एम के पहले लेफ्ट में लगा सकते हैं और वो संख्या को, नंबर को हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। ये हो गया। अब एक और चीज़, दो रूल तो कंपलसरी ये जानना जरूरी है आप लोगों को, और ये सब लिखते रहिएगा। और एक और चीज़ है रूल नंबर फोर, ये है कि किसी भी संख्या के संख्या में, मतलब इस, इस, इसमें यक्स का अगर बार दिया हुआ है, बार, तब हम लोग इस यक्स के बार के जगह पर बार को मल्टीपल करेंगे वन थाउजेंड से, एक हज़ार से, ठीक है। अगर यक्स पे बार दिया हुआ है तो हम लोग एक हज़ार से गुणा करेंगे, मल्टीपल करेंगे, ठीक है। और भी पे भी अगर होगा तो हम लोग जैसे इसको हम लोग लिखेंगे, इसको हम लोग लिखेंगे टेन इंटू वन थाउजेंड, इसको हम लोग टेन थाउजेंड बोलेंगे, ठीक है। इसी तरह से इसको भी फाइव को हम लोग लिखेंगे five into one thousand equal to five hundred, ठीक है। ये रूल आप लोगों को जानना जरूरी था। अब हम लोग चलेंगे, आ, क्लास सिक्स का एक्सरसाइज वन जी करेंगे, ठीक है। इसको इस तरह से रहने देते हैं, ये सब मिटा देते हैं।
अब हम लोग लगाएंगे क्लास सिक्स का एक्सरसाइज वन जी क्वेश्चन एक में वन टू थ्री करके है, तो हम लोग लिखेंगे इस रोमन अंक में, ठीक है, रोमन न्यूमरल में। तो इसको हम लोग लिखेंगे टू को वन वन, एट को हम लोग लिखेंगे, देखिए यह फाइव है और रिपीट करना है तीन बार, तो हम लोग भी वन टू थ्री, ठीक है। अब हम लोग इसको चौदह को लिखेंगे, फोर्टीन को, फोर्टीन को लिखेंगे एक्स आई भी, ठीक। और इसको हम लोग लिखेंगे यक्स फिर यक्स और एक्स आई एक्स। थर्टी सिक्स को यक्स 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 और भी वन भी आई, और फिर इसको हम लोग लिखेंगे, इसमें से घटाएंगे यक्स, तो यक्स हो जाएगा एल, हमारा हो गया फोर्टी, जैसे इसको हम लोग लिखेंगे इसे देखिए फोर्टी कितने में फोर्टी, देखिए fifty minus ten plus three यानी one plus one plus one, तो हमारा मान हो जाएगा यहाँ पे देखिए ये जो होगा फिफ्टी मतलब एल यक्स को घटा सकते हैं तो यक्स ये चालीस हो गया, तो इसका मान चालीस हो गया, अब प्लस ये तीन हो गया तो एक दो तीन, तब हम लोग लिखेंगे ये तीन को वन टू थ्री, ठीक है। इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, तो इसको लिखेंगे ये फिफ्टी हो गया एल के लिए, तो एल और फोर के लिए होता है भी आई आई भी, ठीक है। तब हम लोग आई भी सिक्सटी वन के लिए एल एक्स टेन हो गया और वाई आई, ठीक है। तो हमारा हो गया एल एक्स आई, यहाँ पे एल फिफ्टी के लिए एल और पचास बीस सत्तर, इसे देखिए पचास प्लस बीस मतलब दस, टेन प्लस टेन और plus three, one plus one plus one, तो हम लोग इसको एल लिखेंगे, इसको लिए एक्स, इसके लिए एक्स, इसके लिए वन टू थ्री, तो हम लोग का मान होगा एल एक्स एक्स और वन है, ये थ्री नहीं है वन होगा, इक्यासी है, ठीक है। अब हम नाइन्टी वन को कैसे लिखेंगे, तो सब्जेक्ट में हम लोग इससे पहले टेन एक्स को इसको माने आई एक्स मतलब एल और सी के पहले हम लोग एक्स लगा सकते हैं, रूल में पढ़े हुए हैं, तो इसको घटाया जा सकता है एक्स लगा करके, तब हम लोग को होगा, तो इसको करेंगे एक्स सी, नाइन्टी और हो गया आई, तो ये मेरा हो गया नाइन्टी वन। इसी तरह से इसको भी एक्स सी नाइन्टी हो गया और नाइन्टी के बाद प्लस प्लस फाइव करना है तो प्लस फाइव कर देंगे। फिर इसमें भी वैसे ही एक्स सी नाइन्टी, ये मान हो गया नाइन्टी और नाइन को आई एक्स नाइन। इसको हम लोग कैसे लिखेंगे तो यही है सी प्लस बी, इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे सी और एक्स ये फोर है, मतलब इसको हम लोग तोड़ देंगे तो सौ प्लस टेन और प्लस फोर, तो फोर को हम लोग टेन को एक्स लिख देंगे, इसको सी लिख देंगे और इसको आई भी, तो ये हमारा मान हो जाएगा आई भी। ठीक है, अब आइए इसमें इसको हम लोग लगाते हैं एक सौ चौंसठ, वन सिक्स फोर, मतलब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, देखिए वन सिक्स फोर, वन मतलब hundred plus fifty plus ten plus four, ऐसे लिख सकते हैं। तो हंड्रेड के लिए सी, फिफ्टी के लिए एल, टेन के लिए यक्स और फोर के लिए आई भी। तो हमारा मान हो जाएगा C L X V I V, चौंसठ है, चार होगा आई वी। अब इसके लिए ये देखिए, पहले तो हम लोग का यक्स सी होगा, सी मतलब एक सौ, इसको दो पार्ट में करेंगे। देखिए सौ प्लस सौ माइनस टेन और प्लस फाइव, ये मान हो गया। तब हम लोग इसको लिखेंगे, ये हो जाएगा एल सी, ये हो जाएगा सी प्लस ये होगा सी में से टेन घट जाएगा तो यक्स हो जाएगा और प्लस फाइव के लिए भी, तब हमारा हो जाएगा सी एक्स सी भी। इसको हम लोग कैसे लिखेंगे तो double C double X V I, ये होगा ट्रिपल सी, एल में से घटेगा यक्स तब हो जाएगा एक्स एल और आई। अब इसको देखिए फोर, इसको क्या करेंगे कि इससे, इस डी से इसको हम लोग घटा देंगे, डी से सी को घटा देंगे तब होगा सी डी, मतलब ये जो जो है देखिए फोर सेवन फाइव, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं पाँच सौ, पाँच सौ माइनस सौ मतलब फाइव हंड्रेड माइनस हंड्रेड और सेवन फाइव है तो plus fifty plus ten plus ten plus five, तब हमारा मान हो जाएगा। तो इसको हम फाइव में से डी में से डी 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 में से अगर सी घटा देंगे तो हमारा मान हो जाएगा चार सौ। और उसके बाद से ये फिफ्टी के लिए तब हो जाएगा फिफ्टी के लिए यल और डबल एक्स सत्तर हो गया और फाइव के लिए भी। और इसको इसके लिए देखिए ये है पाँच सौ छियानवे, तो हम लोग लिखेंगे पाँच सौ के लिए डी, ठीक है। और हंड्रेड में से यक्स घटा सकते हैं, यल और सी के लिए रूल है कि यक्स जो है यल और सी से लेफ्ट में लग सकता है, तब हम लोग घटाएंगे इसको तो होगा एक्स सी, ठीक है। और सिक्स के लिए हो गया फाइव आई। अब यहाँ पे डी पाँच सौ फाइव हंड्रेड डी और यक्स मतलब सी ये हंड्रेड के लिए तो छः सौ हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड, ये हो गया सी और एक्स आई, ये हम लोगों का मान हो गया। एक और क्वेश्चन इसमें छूटा हुआ है, seven V eight seven five nine, इसको हम लोग <clears throat> यहाँ पे तो डी सात सौ हो गया तो सी और एल आई एक्स, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। ये हो गया, ये हो गया D double C L I X, इसका हो गया पाँच सौ, ये हो गया सौ सौ दो सौ सात सौ और ये हो गया फिफ्टी सात सौ पचास और इसके लिए नाइन। और एक चीज़ यहाँ पे छूटा था, यहाँ पे ये हो गया तिहत्तर के लिए एल पचास हो गया, यक्स हो गया सत्तर हो गया और तीन के लिए वन आई ट्रिपल आई, ठीक है। तो एक्सरसाइज 1G में दो क्वेश्चन को लिए हम लोग पढ़ लिए हैं, क्वेश्चन नंबर वन और question number two three. Question number three है, अब इनको हम लोगों को लगाना है, ये सबको रोमन में जो लिखा गया है, रोमन न्यूमरल में लिखा गया है, हम लोगों को हिंदू अरबिक नंबर में लिखना है, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे यहीं पे, देखिए ये यक्स है टेन के लिए, ये टेन के लिए और ये फाइव और डबल टू, मतलब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ten plus ten plus five और प्लस वन प्लस वन, तो पाँच द टेन टेन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सेवन, इसका मान हो गया ट्वेंटी सेवन। ये हो गया देखिए थ्री है, टेन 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 तो थर्टी हो गया, और आई भी का मतलब फोर यानी कि थर्टी फोर। इसको हम लोग यल से पहले यक्स लगा हुआ है, तो देखिए यल से पहले यक्स लगा हुआ है तो यह एक दूसरा नियम है कि इसको घटाया जा सकता है, यल और सी से पहले यक्स लगाया जा सकता है जिसे हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे घट गया, यल है फिफ्टी, फिफ्टी से अगर घट गया टेन तो फोर्टी हो गया, अब फोर्टी प्लस फाइव यानी कि फोर्टी फाइव। ये देखिए एल भी यानी चौवन, फिफ्टी फोर। ये देखिए यहाँ पे ये हो गया फिफ्टी, आइए टेन टेन प्लस सेवेंटी और फोर सेवेंटी फोर। इसको देखिए सी से सी से टेन घट गया तो नाइन्टी अब प्लस वन नाइन्टी वन। इसको देखिए सी से वन टेन घट गया तो नाइन्टी और फाइव एक सिक्स नाइन्टी सिक्स। यहाँ देखिए सी एक्स वाई मतलब हंड्रेड, एक्स टेन और वन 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 वन। ओके, अब इसको लगाते हैं। ये क्वेश्चन है वन टू थ्री करके है, रोमन में लिखा गया है, ये ध्यान रहे ऐसे लिखा गया है तो हम इसे लिख दिए हैं। अब इसको देखिए सी एल आई भी, सी मतलब हंड्रेड, पचास, एक सौ पचास और आई भी मतलब एक सौ चौवन। सी सी एक्स एक्स आई यानी कि हंड्रेड हंड्रेड और ट्वेंटी और फोर मतलब कि टू टू फोर। ये ट्रिपल सी है मतलब three hundred, L fifty, X sixty और फाइव यानी कि थ्री सिक्स। जैसे यहाँ पे ये हो गया ट्रिपल सी के लिए तीन सौ, थ्री हंड्रेड और इसके लिए फिफ्टी, इसके लिए टेन और इसके लिए फाइव। इसको जोड़ देंगे तो फाइव सिक्स थ्री सिक्स फाइव, ये सी है। तब हम लोग सी डी, डी से सी घटा देंगे तो यानी पाँच सौ में से सी घटा देंगे तो चार सौ, फोर हंड्रेड, और इसके लिए टेन और इसके लिए फोर, तो हो गया फोर वन फोर, इसके लिए फोर वन फोर। ये देखिए ये घट गया, डी से सी घट गया। तब हम लोग इसको लिखेंगे चार सौ, फोर हंड्रेड, और ये हो गया एल फिफ्टी और टेन और ये हो गया फोर, तो four six four, four six four. D है तो डी के लिए फाइव हंड्रेड और यहाँ पे हो गया सिक्स यानी कि ज़ीरो सिक्स। इसको लिखेंगे हम लोग फाइव हंड्रेड, इसके लिए हो गया सौ मतलब hundred plus hundred plus fifty प्लस टेन और प्लस फाइव प्लस फाइव और प्लस वन, यानी कि सेवन सिक्स इतना होगा, सेवन सिक्स सिक्स। ठीक है, यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया। और ये रूल थोड़ा सा याद रखिएगा कि जो हम लोग रूल पढ़े हैं, पहला पहला रूल ये था कि रिपीटिशन में, मतलब हम लोग रिपीट करेंगे तो एडिशन होगा और उसको हम लोग राइट में लिखेंगे। किसी भी संख्या के राइट में जब लिखेंगे तो रिपीटिशन होगा आई एक्स सी एम। इसको याद करने का तरीका ये है कि देखिए one one zero one double zero one triple zero, ये जो है रिपीट करता है, ये रिपीट करेगा और कितनी बार, तो तीन बार। और वी एल डी, ये जो कलर हम चेंज किए हैं इसीलिए वी एल डी ये रिपीट कभी नहीं कर सकता है, और ना ही हम इसको कभी एडिशन में रिपीट कर सकते हैं और ना ही हम सब्ट्रैक्ट में भी घटाया नहीं जा सकता है। ठीक, और तीसरा नियम ये है कि इनको हम लोग ये जो रिपीट करेगा तो तीन बार ही रिपीट कर सकते हैं। ठीक, और एक और चीज़ कि अगर यक्स पे बार दिया हो तो बार दिया हो चाहे यक्स पे या तो आई पे चाहे ये यम पे सी पे, अगर बार दिया है तो हम उसको बार हटा करके जो संख्या दिया, अगर यक्स पे दिया हुआ है तब हम टेन लिख करके वन थाउजेंड से मल्टीपल कर देंगे तो हमारी संख्या उतना हो जाएगी। ठीक है, तब हम लोग रोमन के विषय में पढ़े और आगे दूसरे टॉपिक पे पढ़ेंगे अन्य वीडियो में। ठीक है, धन्यवाद।